हमारा देश एक ऐसा देश है जहां बात बात पर चाई पी जाती है सुबस हो कर उठे तो चाई पी लिए, ओफिस पहुँचे तो चाई पी लिए दोस्तियार मिले तो चाई पी लिए, घर पहुँचे शाम को तो चाई पी लिए रिश्दार आई तो चाई पी लिए, खुश होए तो चाई पी लिए, अकेला बन हुआ तो चाई पी लिए लेकिन क्या आपको पता है, इस गर्मी के मौसमे जहां पारा कही 35 जिगरे के पार तो कही 50 जिगरे के पार पहुँच चुका है ऐसे में हीट वेव, लूप, चिलजलाती धूप, गर्मी की वरसे पसीना इतना शरीर से निकलता है कि शरीर डिहाइडरेट हो जाता है और ऐसे में अगर आप चाई की शौकीन है और इस गर्मी के मौसमे जरुवत से ज़्यादा ही चाई बात बात पर पी रहे हैं तो साफ जान हो जाएए और ये वीडियो जरूर देखिए आपकी एक आदर ता आपकी जान दे सकती है वो कौन सी आदत है ये जानना बहुत जरूरी है इस वक्ट जिस तरीके से तप्ती चल्तिगती पढ़ रही है बारा पचास से उपर है ऐसे स्थिती में जो लोग जादा चाय पीते हैं उनके लिए बहुत जरूरी खबर है कहा जाता है कि भारत जैशेट देश में लोगों को सिर्फ पाना चाहिए चाय पीने का तो चाय पीने से कैसे खत्रा बढ़ सकता है, कैसे आप बीमार पढ़ सकते हैं, ये जानना बहुत ज़ूदी है, एसलिए जानिए कि इस वक्त अगर आप ज़ादा चाय पी रहे हैं, तो कौन सी बीमारी आपको चपेट मिले सकते हैं, आज ये सुनते हैं, डॉक्टरों से कि ड तर्जेर लिए शेर्यस कंसर्म ऐसे में कई सारे ऐसे लोगां जिनको कैफीन मतलब चाय काफी की लत होती है चाय काफी मात्रा बहुत अधिक लेते पूरे दिन में उनके लिए नुक्सान दायक हो चाथ इस तरगा मौसम इसके बार आपरो मैं डौरी की लूपता जैर्मन फिल बात करते हैं चाय की कॉफी की जिसमें कैफीन होता है कैफीन की प्रॉपर्टी होती है इसको बोलते हैं डायरोसिस पतलब यह जब भी आप चाय कॉफी पीएंगे तो इस किड्नी पे रेट करेगा और यूरीन की मात्रा बढ़ा देगा मतलब बाडी से फ्लीड निकालना सुर बॉल्टी में फ्लीड का ओवर लॉड हो अभी क्या है अभी का उल्टा इस समय बहुत जाता हुए बॉड़ी का ब्यार बहुत है जिसकी बज़े से रिलेटिव बॉड़ी में डियाइटेशन होता है इसलिए हम लोग बोलते पानी की मत्रा पूपीनी चाहिए बहुत बहु पाली यह सिगन जी चाहिए रसी इसका सेवन ना चीए अगर आप इसके अधरिक नहीं कर दो कर दो कहीं निकाल रहा है इसकी वज़े से युरिन तो जाई रहा है लग्पलाइट इंबैलेंस की सम्भवना बढ़ जाती है उसके वह सब्सक्राइब कम हो सकता है उसकी वज़ तो में खोम रहें दूप काम को वहां चाहिए काफी जादा पी रहें यहां ऐसी जगए जाएं पर हुमिड़िटी बहुत हाई है और आप चाहिए काफी जादा पी रहें एसकी सब्सक्राइब घृटी ए उसकी फिवर हो सकता है या कभी-कभी इस इंजुरिएयस वर्म पढ़ना और कभी कभी दोरे पढ़ना या देथ हो जाना यह भी शिम्टम्स हो सकते हैं इसको ब्रेन श्टॉप की बोल सकते हैं जो अगर ब्रेन के अंदर बुखाच चड़ गया है उसकी वजह से शिंटम्स आ सकते हैं और या बहुत सीरियस डियाटेशन हो गया उसके बढ़ते मीं थकल जमने की प्रेट्री में बढ़ना बढ़ना बढ़ जाती है ब्रेन स्टॉप होने की समावना बढ़ना से चाहित जा Cassini एकूटनी इंजरीत रहा चाहिए ह। कुछ और आसी द्वाइन भी है जो डियोटिक एंटिसमें एंटी साइकोडिक ड्रक्स हैं बीटा ब्लॉकर्स हैं जिसकी वज़ेसे भी आपको इरुण जदा हो सकता है जिसके आपको तिक्कत हो सकती तो ऐसे लोग जो सी ओपिडिक हैं अस्तमा के या किड्नी के पेसेंट से जब आपने जाहिए अपने द्वाइयों की मात्रा को एजस्ट एजस्काना चाहिए या वो जबता हमें कुछ और नई प्रिकॉसन देने पड़े उसके लिए अपने सुना डॉक्तरों ने किस तरीके की सलादी है और क्यों तहां है कि जाए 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 नहीं पीना है जाए जब आप साथा पीते हैं तो गर्मी और जादा बढ़ जाती है जिसके एटी हाइज्रेशन होने का खत्रा बढ़ जाता है इसलिए तहां जा रहा है स्वास्टमंत्राली के तरफ से तमाम साथानी परदी है साथी साथ अगर प्यास ना भी लगी हो तो भी आप साथा स